बहुत से लोग ड्रग, मेडिसे और रेमेडिस में अंतर नहीं समझ पाते हैं, जो की एक फरमासिष्ट के लिए जानना बेहद ही जरूरी है, तो मैं हुमापैतिक के अनुसार इसे परभासित करूँगा और अंतर समझाने का कोशिस करता हूं, तो देखते रहिए और बने रह सबसे पहले बता दूँ कि ड्रग फ्रेंच वाइट के ड्रगिव से लिया गया है, इसका मतलब होता है ड्राई एंड हर्व, यानि सुखी हुई चुरण, तो मैं कह सकता हूं कि ड्रग एक परकार का टीटमेंट करने वाला अजेंट है, इसको फर्मकोपिया के इस्टेंडर रूल्स रेगुलेशन के अनुसार तयार किया जाता है, जो कि सरीर के अंदर अपना परभाव, संबेदना और फंसन करने का छमता रखता है, यानि ड्रग को कह सकते है रा मटेरियल, जो सरीर में अपना कुछ परभाव पायदा कर दे, होमापैतिक के अनुसार देखा जाए तो ड्रग तिन परकार के होते हैं, मदर टीचर, मदर सलूसन, एंड मदर सबिस्टेंस, अब बात करते हैं मेडिसिन के बारे में, कि मेडिसिन क्या है और कैसे तैयार किया जाता है, होमापैतिक के अनुसार बता दूँ कि जब किसी ड्रग्स को पोटेंटाइज करके पावर पावर को जनकारी ले लिया जाता है, तो उसे मेडिसिन कहा जाता है, जैसे नक्स भोमिका 30, बिलाडोना 30, साथी साथ बताते चलों कि रेमेडिस के बारे में कि रेमेडिस क्या होती है, और रेमेडिस किसे कहते हैं, ऐसे तो रेमेडिस का मतलब होता है उपचार करना, यान तरह से remedies थ्री टाइप्स के होते हैं, साट एक्टिंग remedies, डीप एक्टिंग remedies, पोलिक्रेश्ट remedies, साट एक्टिंग remedies का मतलब होता है, कि ऐसा medicine जिसका इंटेक करने के बाद, इसका effect कम समय के लिए सरीर में बना रहता है, जैसे एलियम सीपा, बेलाडोन, और दूसरा है डीप एक्टिंग remedies, इसका मतलब होता है, कि इसका परभाव सरीर में लंबे समय तक बना रहे, उसको डीप एक्टिंग remedies कहते हैं, और थर्ड नमबर है पोलिक्रेश्ट remedies, इस परकार के medicine का परभाव बहुत बिस्तरित होता है, यानि यह medicine कई परकार के symptom को एक साथ क्योर करने में सक्षम होती है, जैसे आर्सानिकम एलबम, आर्सानिकम मॉंटान,